एक वक्त था जब हम कांटों को भी सीने से लगा लिया करते थे। अब कोई हमें फूल देता है तो भी हमें डर लगता है। एक उम्र बिताई थी मैंने वीराने में, वहां उसकी तस्वीर लगा दी तो वीराना भी अब घर लगता है, वीराना भी अब घर लगता है। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त जयेश और आप सुन रहे हैं BuCAudio. कहानी का शीर्षक है गुनाह जो मैंने किये और इसके lekhak हैं पवन जैन। आइए दोस्तों सुनते हैं इस किताब की चौथी कहानी, काला गुलाब। पहली बार मेरा ट्रांसफर ऐसी जगह हुआ था जहां मैं family नहीं ले जा सकता था। वो पूर्वी उत्तर प्रदेश का एक कस्बा था। काम चलाऊ सुविधा ही थी वहां पर। विनोद ऑफिस में कैजुअल वर्कर था। वो नजदीक के ही एक गांव में रहता था। उसके पिता की कुछ महीने पहले ही बीमारी से मृत्यु हो गई थी और गांव में वो और उसकी मां बस। मेरे आने से पहले ही से वो ऑफिस में काम करता था। मेरे से पहले जो इंचार्ज थे वो अपनी family के साथ रहते थे। ऑफिस के ऊपर ही फ्लैट था रहने के लिए। सब कुछ था वहां पर, पर मेरे जैसों के लिए कुछ नहीं था। मैंने कभी अपने हाथों से चाय भी नहीं बनाई थी। फ्लैट की सफाई आदि भी विनोद ही करता था। चाय मैं खुद बनाने लगा था और ब्रेड मेरा नाश्ता थी। लंच में यूं ही समोसे वगैरह और रात का खाना एक होटल से मंगाता था, लेकिन बिल्कुल बेकार। अब तक मेरी समझ में आ गया था कि क्यों मुझे ही वहां भेजा गया था। जब सब कुछ बर्दाश्त से बाहर हो गया तो विनोद से ही अपनी व्यथा कही। उसके पैसे बढ़ा दूंगा और वो मेरा रात का खाना बनाकर चला जाया करे। विनोद मेरी किसी बात को मना नहीं करता था। वैसे भी बहुत सीधा था। वो मान गया। फिर मुझे कुछ राहत मिली। ऐसे ही दिन बीतते रहे, लेकिन मेरा वहां बिल्कुल भी मन नहीं लगता था। लेकिन कोई चारा भी नहीं था। महीने में एक आध बार घर भी आता था और घर से लौटते समय मन बहुत भारी होता था, जैसे कोई बेटी अपने मायके से ससुराल जा रही हो। एक दिन बहुत तेज बारिश हो रही थी। विनोद अपनी साइकिल से ही आता जाता था। बारिश जब बहुत देर तक नहीं रुकी तो मैंने विनोद को वहीं सोने के लिए कह दिया और वो उस दिन वहीं रह गया। और फिर एक दिन विनोद ही मेरे से बोला, साहब जी एक बात कहनी थी। मैंने सावलिया नजरों से उससे देखा, क्योंकि वो बहुत कम बोलता था। मुझे लगा कि कहीं वो मना तो नहीं करने वाला शाम के खाने के लिए। लेकिन फिर मैंने सोचा कि मैंने उसकी नौकरी पक्की कराने के लिए कहा हुआ है। वो माँ कह रही थी कि मुझे गांव आने में देर हो जाती है, तो क्या। मैं थोड़ा आशंकित था।
साहब जी, माँ आपका खाना बना दिया करेगी। मैं सोच में पड़ गया कि उसकी माँ खाना बनाएगी तो फिर ये दोनों साथ गांव वापस जाया करेंगे। विनोद, वो तो ठीक है, लेकिन क्या तुम गांव छोड़ दोगे? हाँ साहब जी, गांव में हमारा है ही क्या मां के सिवा। मतलब तुम अपनी मां के साथ यहीं रहोगे? मेरी कुछ समझ में नहीं आ रहा था। हाँ साहब जी, कुछ दिनों में मेरी नौकरी पक्की हो जाएगी तो सब ठीक हो जाएगा। पहली बार उसने मेरी तरफ देखा, जैसे आश्वस्त होना चाह रहा था। मैं सच में उसकी नौकरी पक्की कराने का प्रयास कर रहा था, लेकिन सरकारी काम इतनी आसानी से नहीं होते हैं और मैं 100% श्योर भी नहीं था कि वो पक्का हो ही जाएगा ऑफिस में। लेकिन मैं उसका दिल भी नहीं तोड़ना चाहता था। हाँ, ये तो सच है विनोद, मैंने हल्के स्वर में कहा। लेकिन तुम और तुम्हारी मां कहां पे रहोगे? यहीं पे ऊपर एक छोटे कमरे में मैं और मेरी मां रह लेंगे। उसकी आवाज में भय था और संकोच भी कि कहीं मैं मना न कर दूं। विनोद के मुंह से यह सब सुनकर मैं मन ही मन सोचता रहा। मेरी खाने के अलावा और भी बहुत सारी प्रॉब्लम सोल्व हो सकती थी, जैसे कपड़ों की धुलाई, इस्त्री आदि। साथ साथ और भी घरेलू जरूरतों का झंझट खत्म। जो काम अभी तक विनोद करता था वो उसकी मां करेगी और विनोद नीचे ऑफिस में ही काम में हेल्प किया करेगा। मुझे विनोद की बात मानने में कोई बुराई नजर नहीं आई और मैंने विनोद से हामी भर दी। और उसके अगले दिन से ही विनोद अपनी मां को लेकर आ गया। मां बेटे ऊपर एक ही कमरे में रहने लगे और सब कुछ बहुत सुविधाजनक था। मेरी सुबह की चाय भी, नाश्ता भी, सिर्फ ब्रेड नहीं, बदल बदल कर कभी पराठे, कभी कुछ और, और भूख लगी हो तो लंच भी मिल जाया करता था। कहते हैं ना कि औरत के हाथों से बने खाने का स्वाद कुछ और ही होता है। विनोद ने मेरी एक बहुत बड़ी टेंशन दूर कर दी थी। हाँ, विनोद की मां कभी मेरे सामने नहीं पड़ती थी और मुझे सिर्फ अपने काम से मतलब था। और वैसे भी कभी कभार मेरी नजरें उस पर पड़ी भी तो पहली नजर के आकर्षण वाली कोई बात नहीं थी उसमें। सावला पक्का रंग, 40 से थोड़ा ऊपर ही होगी। मेरे लिए वो सिर्फ मेरी हाउसमेट थी, जैसे हमारे घर की काम वाली बाई, बस।
हाँ, उसकी एक बात जो अच्छी लगती थी कि वो विनोद से भी बहुत धीमे स्वर में बात करती थी, कहीं साहब जी डिस्टर्ब न हो जाएं, शायद यही सोचती होगी वो। हाँ, उसकी एक बात और भी अच्छी लगती थी, वो अपने सिर को हमेशा साड़ी के पल्लू से ढके रखती थी। एक सलीका था उसके रहन सहन में। मेरे रूम की साफ सफाई का पूरा ध्यान रखती थी। मेरी चीजों को संवार कर रखने की आदत बिल्कुल भी नहीं थी। जो जहां पड़ी है बस वहीं, कपड़े भी, किताबें भी। लेकिन शाम को जब ऊपर आता था तो पूरा कमरा व्यवस्थित होता था। मैं सुबह को जब ऊपर से नीचे ऑफिस आता था तो फिर ऑफिस के बाद ही देर शाम ऊपर जाता था। काम ज्यादा था इसलिए कुछ फाइल्स मैं ऊपर भी ले जाता था अक्सर। और एक दिन मुझे ऑफिस में एक इंपॉर्टेंट फाइल की जरूरत पड़ी तो मुझे कहीं नजर नहीं आई। बहुत देर तलाशने पर भी नहीं मिली। सोचा शायद ऊपर हो, और मैं ऊपर आया सीधा अपने कमरे में। कमरे का नजारा मेरे लिए बिल्कुल अप्रत्याशित था, जो कभी मैं सोच भी नहीं सकता था। विनोद की मां मेरे बेड पर आराम से सोई थी, गहरी नींद में। गर्मी बहुत थी इसलिए कूलर भी ऑन था। मैं हतप्रभ था, लेकिन वो दुनिया से बेखबर सुकून से सोई थी। आज से पहले मैंने उसे ऐसे नहीं देखा था। उसका इस तरह मेरे बेड पर सोना अकल्पनीय था, लेकिन वो नींद में मस्त थी, बिल्कुल साफ सुथरी सी। शायद काम निपटाकर नहाकर सोई थी। उसने लाल साड़ी और पीला ब्लाउज पहना था। उसका गहरा सांवला चेहरा और चेहरे पर पड़ रही कूलर की पानी की बूंदें ऐसे लग रही थी जैसे सुबह सुबह काले गुलाब पर ओस की बूंदें पड़ रही हो। मैं भूल गया मैं क्यों ऊपर आया था। एक सांवला सौंदर्य, एक भरपूर यौवन मेरे सामने था। उसकी सांसें जोर से चल रही थी। मेरी नजरें उसके उठते बैठते सीने से नहीं हट रही थी। आज पहली बार मुझे उसमें एक स्त्री के दर्शन हुए थे। नींद में उसकी साड़ी का पल्लू सरक कर नीचे आ गया था। मैं उसे बेहिचक ऊपर से लेकर नीचे तक निहार रहा था। मेरी नजरें उसके गदराए जिस्म का जैसे एक्सरे कर रही थी। आज मुझे सरला, हाँ यही नाम था उसका, में एक संपूर्ण औरत दिखाई दी थी।
हाँ, कुदरत का एक अद्भुत नजारा, जहां आदमी अपनी सारी सुध-बुध खोकर बस डूब जाना चाहे एक गहरे समंदर में, बिना किसी अंजाम की परवाह किए। सरला का अंग अंग जैसे एक जादू था और वो एक जादूगरनी जिसने मुझ पर अपना जादू चला दिया था। मैं बिल्कुल उसके यौवन की जादू के गिरफ्त में, उसके रूप से सम्मोहित। मेरे लिए बिल्कुल सपने जैसा दृश्य था वो। वो बिल्कुल मस्त अपने सपनों में खोई सी सोई थी। कभी कभी पता नहीं क्या सोचकर मुस्कुराती थी। वो बिल्कुल सीधी लेटी थी। मेरा मन चाह रहा था उसको पाना। मैं किसी तरह खुद पे संयम रख पा रहा था। एक नारी देह मेरे सामने थी और मैं बेबस लाचार सा बस उसे देखे जा रहा था। और फिर उसने एक भरपूर अंगड़ाई ली और जग गई। मुझे देख वो घबरा गई, जैसे चोरी करते हुए पकड़ी गई हो। वो बिस्तर से उठी और तेजी से बाहर निकल गई। मैं भी जैसे नींद से जागा, लगा जैसे मैं कोई सपना देख रहा था। वक्त का पता ही नहीं चला। फाइल मेरे रूम में ही थी। फाइल लेकर मैं नीचे आ गया। ऑफिस में बिल्कुल मन नहीं लगा। मेरे बिस्तर पर सरला और उसका यौवन रह रह कर मुझे याद आ रहा था। मेरे भीतर एक अजीब सा रोमांच, एक बेचैनी थी। मेरा दिल उससे, उसके यौवन से खेलना चाह रहा था। उसे पाने को बेताब मेरा दिल, एक औरत के जिस्म को हासिल करने की एक पुरुष की आदिम ख्वाहिश। हाँ, वो मेरी मेड नहीं थी, मेरे लिए अब वो कुछ और थी। उस छोटे से कस्बे में जहां से मैं जल्द से जल्द वापस जाना चाहता था, वहां मेरे रुकने की एक वजह मुझे मिल गई थी। लेकिन क्या सरला को पाना इतना आसान था? मेरे उसके बीच बहुत बड़ा अंतर था। मैं समाज का एक सफेद पोश इज्जतदार पुरुष था और वो एक विधवा, मजबूर, असहाय औरत। मेरे मन में अंतर्द्वंद था। सरला को लेकर मेरा मन बेईमान हो चुका था। उसे पाने की असीमित इच्छा और भी बढ़ती जा रही थी। मेरा दिमाग उसे पाने की तरकीबें खोजने लगा, लेकिन कुछ समझ नहीं आ रहा था कि कैसे अपनी मंजिल को पाने की जुगत लगाई जाए।
हाँ, सरला अब मेरी मंजिल थी, मेरा मकसद। अर्जुन की तरह सिर्फ चिड़िया की आंख। मुझे हर पल हर क्षण सिर्फ सरला ही नजर आती थी। जहां एक तरफ मेरा पापी मन सरला के ख्यालों से परे नहीं हो पाता था, वहीं सरला शायद मेरे मनोभावों से पूरी तरह अनजान थी। उसका वही रूटीन चलता रहा, मेरे रूम में उसके सोने का और मेरा उसको देख लेने का। यदि उसके मन में कोई मलाल या ग्लानि हो तो उसका भी मुझे उसके व्यवहार से पता न चला, और मैं भी प्रत्यक्ष रूप से पहले की तरह ही था। मेरे मन में उसे लेकर क्या चल रहा था इसका बिल्कुल भी भान न होने दिया मैंने। आखिर एक इज्जतदार और रसूखदार जो था, मुखौटा तो ओढ़ना ही था। लेकिन सच में मेरी हालत बहुत खराब थी और जैसे जैसे दिन गुजरते जा रहे थे मेरी हालत दिन प्रतिदिन बिगड़ती जा रही थी। और एक दिन सच में मुझे बहुत तेज बुखार हो गया। विनोद कस्बे के इकलौते डॉक्टर को बुला लाया। डॉक्टर ने ताप देखा और विनोद से बोला, दवाई खाने से दवाई देता हूं, लेकिन इनके माथे पर बर्फ की लगातार पट्टी रखनी है, तभी बुखार जल्दी उतरेगा। सरला भी दरवाजे से ये सब सुन रही थी। विनोद डॉक्टर के साथ गया और कुछ देर में दवा लेकर आ गया। उस दिन खाने में सरला ने खिचड़ी बनाई, मूंग की छिलके वाली दाल की। उतनी तेज बुखार में भी खिचड़ी में बहुत प्यारा स्वाद था। मेरा पूरा बदन टूट रहा था, तीव्र ज्वर की वजह से ही शायद। लेकिन मुझे आश्चर्य हो रहा था एक बात पर कि इतनी तबीयत खराब होने पर भी मुझे घर या पत्नी की याद नहीं आई थी। ये सरला की मौजूदगी का असर ही था। ज्वर बहुत तेज था। मैंने खुद ही माथे को हाथ लगाया, बहुत गर्म था। इतने में विनोद आया, एक बर्तन में ठंडा पानी और पट्टी लेकर। वो मेरे पास ही स्टूल पर बैठ गया और मेरे माथे पे बर्फ की पट्टी की सिकाई करने लगा। लेकिन मुझे आराम नहीं मिल रहा था। शायद मुझे उस वक्त सरला की जरूरत थी। मैं कराहने लगा। सरला को भी शायद एहसास हो गया था कि ऐसे इनको आराम नहीं मिलेगा। वो आई और विनोद को उठाकर खुद ही स्टूल पर बैठ गई। उसके नर्म कोमल हाथों ने जैसे ही पट्टी मेरे माथे पर रखी, मुझे एक अजीब सी सुखद अनुभूति हुई, एक सुकून सा जैसे।
मेरी बेचैनी कम हो रही थी, लेकिन फिर भी मैं बीच बीच में हल्का सा कराहने लगता था, इस डर से कि कहीं सरला मेरी तबीयत ठीक समझकर चली न जाए। रात गहरा रही थी। कहते हैं औरत जन्म से ही सेवा भाव लेकर आती है, और सरला भी तो एक औरत थी। वो मेरे माथे पर पट्टी करती रही। मुझे आराम मिलने लगा था और नींद भी आने लगी थी। मैं कब सोया और सरला कब गई, मुझे बिल्कुल भी आभास नहीं था। सुबह आंख खुली तो बेटर फील कर रहा था। अभी भी सरला के नरम हाथों के छुअन में अपने माथे पर महसूस कर पा रहा था। कुछ अनुभूतियां सिर्फ महसूस की जा सकती है, उनको व्यक्त कर पाना संभव नहीं होता। ऐसा ही कुछ मेरा हाल था। उस दिन ऊपर ही रहा, ऑफिस नहीं गया। ताप कम था लेकिन नॉर्मल नहीं हुआ था और कमजोरी भी बहुत थी। मैं बिस्तर पर ही आराम कर रहा था। विनोद अपनी मां को मेरी दवा बताकर चला गया था, लेकिन विनोद को कहां मालूम था कि उसके साहब जी उस डॉक्टर की दवाई से थोड़ी ही ना ठीक हुए हैं, बल्कि असल डॉक्टर तो उसकी मां थी, जिसके कोमल नरम स्पर्श से मुझे एक ही रात में इतना आराम मिल गया था। ऊपर अभी मैं और सरला थे, और कोई नहीं। वो अपने काम में व्यस्त थी, सारा काम वो ही करती थी, झाड़ू पोछा, चौका बर्तन से लेकर सब कुछ। वो रसोई में थी, शायद मेरे लिए कुछ तैयार कर रही थी। मेरी पलकें कभी खुलती, कभी झपकी से लग जाती। दवा का असर था। मुझे गाने सुनने का शौक था। विनोद मेरी मनपसंद कैसेट लगाकर चला गया था और हल्की सी खुमारी में गाने सुनने में बहुत आनंद आ रहा था। उसके आने जाने का मुझे बिल्कुल पता नहीं चला। वो बहुत दबे पांव आती थी। मेरी पलकें बंद थी। उसने धीरे से साहब जी कहकर पुकारा। मैंने आंखें खोली। उसने हाथ के बाउल को स्टूल पे रख दिया। साहब जी ये ले लो, वो धीमे से बोली। मैं उठकर बैठ गया। उसने दलिया बनाया था दूध का। मैंने प्यार भरी नजरों से उसे देखा। वो चेहरे पे हल्की सी मुस्कान लिए चली गई। दलिया बहुत टेस्टी था, बिल्कुल पत्नी के हाथ जैसा। मेरे मन में तरह तरह के ख्याल आने लगे कि भगवान ने इसीलिए तो उसे भेजा है कि मुझे इस अनजानी जगह पे किसी चीज की कमी महसूस ना हो, पत्नी की भी नहीं। सोचते सोचते मेरे मन का शैतान मुझ पर हावी होता जा रहा था। मैंने दलिया खाकर बाउल स्टूल पर रख दिया। उसे मेरे कमरे की भी सफाई करनी थी। वो आई और तन्मयता से अपने काम में लग गई। मैं तकिए पे सिर टिकाए उसे सफाई करते तकता रहा।
मेरी नजरों में भूख थी, वासना की, उसे पाने की। मुझे पता था उससे अच्छा अवसर मुझे और कभी नहीं मिलने वाला था। मैं जानबूझकर थोड़ा कराहा। उसने एकदम मेरी तरफ देखा। उसकी निगाहों में प्रश्न जैसा था, जैसे पूछ रही हो कि क्या हुआ साहब जी। मैंने कातर निगाहों से उसे देखा, ऐसे जैसे मुझे बहुत तेज दर्द हो रहा हो। अपने चेहरे पे चिंता के भाव लिए वो मेरे पास आई। मैंने अपना हाथ अपने सीने के बाईं ओर रखा, जैसे वहां बहुत तेज दर्द हो रहा हो। वो जल्दी से विक्स लेकर आई और मेरी शर्ट उतारने की कोशिश करने लगी। मैं बिल्कुल असहाय होने का अभिनय कर रहा था। उसने कैसे करके मेरी शर्ट के बटन खोले और शर्ट उतार दी। अब मेरे बदन पे सिर्फ बनियान था। वो थोड़ा ठिठकी। मैंने फिर अपने सीने पे ऐसे हाथ रखा जैसे मैं दर्द से मरा जा रहा हूं। उसके पास कोई चारा न था। वो मेरा बनियान उतारने के लिए मुझ पर झुकी। वो मेरे इतना करीब थी कि मैं उसके यौवन को महसूस कर पा रहा था, लेकिन वो मेरे इरादों से बिल्कुल बेखबर, मेरी तकलीफ से परेशान, मेरे बनियान को मेरे बदन से अलग करने का प्रयास कर रही थी। मैंने जानबूझकर अपने बदन को ढीला छोड़ दिया था, हाथ और पैरों को भी, जैसे जिस्म में बिल्कुल भी जान न हो। जैसे तैसे कर उसने मेरा बनियान उतारा और विक्स अपने हाथों में लेकर मेरे सीने के बाईं तरफ होले होले लगाने लगी। उसने स्टूल बिल्कुल मेरे बेड के साथ खिसका लिया था। सच में वो मुझे लेकर परेशान थी और मैं मन ही मन उसके भोलेपन और मासूमियत पर खुश हो रहा था। उसने मेरी तरफ देखा, जैसे पूछ रही हो कि कुछ आराम मिला या नहीं, और उसे इतना पास पाकर सचमुच मुझे बेहद सुकून मिल रहा था। मेरे लिए खुद को रोक पाना और संभव नहीं था। मैंने अपनी बाहें उसकी कमर के पीछे ले जाकर उसे अपने बदन पे गिरा लिया और एक वहशी की तरह उसे पलंग पर लेटाकर उसके चेहरे को बेतहाशा चूमने लगा। वो मेरी बाहों में कसमसा रही थी, मेरी बाहों के बंधन से आजाद होना चाह रही थी और मैं अपनी गिरफ्त और मजबूत करता जा रहा था।
मैंने एक हाथ से उसके ब्लाउज को अलग करना चाहा, लेकिन किसी तरह उसने खुद को मुझसे अलग कर लिया और खड़े होकर अपने अस्त व्यस्त कपड़ों को सही करने लगी। उसकी नजरों में मेरे लिए नफरत और हिकारत साफ नजर आ रही थी। मेरी वासना का ज्वर शांत हो चुका था। सहसा वो जोर जोर से रोने लगी। उसको रोते देख मैं डर गया था। सरला, मुझे माफ कर दो, पता नहीं क्या हो गया था मुझे। मैंने याचना भरे स्वर में उससे कहा। आप भी गांव वाले जैसे ही निकले साहब जी, उसने रुंधे स्वर में कहा और तेजी से कमरे से बाहर निकल गई। मैं होश में आ चुका था। एक अपराधी सा, आत्मग्लानि का शिकार। उसके बाद मेरी सरला से नजरें मिलाने की हिम्मत नहीं हुई। बिल्कुल खामोश सा, एक गुनाहगार की तरह मैं ऊपर रहता, लेकिन वो बिल्कुल शांत पहले की तरह गंभीर अपना काम करती रही।